नमस्कार, BHARAT JAGRAN news में आपका स्वागत है। पंजाब से चौदह गोवंशों को तस्करी कर गोकशी के लिए मेवात ले जा रहे तीन गौ तस्करों को जबरदस्त मुठभेड़ के बाद पटौदी के पचगांवा चौक पर काबू किया गया। यूं तो हरियाणा में गोकशी पूर्ण रूप से प्रतिबंधित है, परंतु कितने बड़े स्तर पर हरियाणा के मेवात में गोकशी हो रही है उसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। गो तस्करों और गोरक्षकों के बीच मुठभेड़ आए दिन होती रहती है, जिसमें अनेक गोवंशों को बचाया जाता है और गो तस्करों को भी पकड़ लिया जाता है, परंतु ऐसे भी अनेक मामले होते होंगे जो संज्ञान में नहीं आते हैं। मेवात गो तस्करों के तार हरियाणा से बाहर पंजाब में भी बड़े स्तर पर जुड़े हुए हैं। इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस की रात को पंजाब से चौदह गोवंशों को कंटेनर में भरकर गोकशी के लिए मेवात ले जाया जा रहा था, जिसकी सूचना पाकर टीमू मा-, team monu manesar, team Shailendra Hindu Palwal, team Bhagat Singh Hodal, team Vikas Pandit Vrindavan, team Gaurav Rewari, team Ashwani Dharuhera, Hindu Yuva Vahini Rewari व मानेसर पुलिस द्वारा पचगांवा चौक पर नाकेबंदी की गई। कुछ समय पश्चात एक बारह टेरी ट्रैक्टर ट्रक आता दिखाई दिया, जिसे रुकने का इशारा किया तो तस्कर ट्रक को भगाने लगे। साथ ही गोरक्षकों की गाड़ी को टक्कर मारकर कुचलने की भी कोशिश की। बाद में गो तस्करों ने अपने को घिरा देख गाड़ी छोड़कर भागने का प्रयास किया, परंतु मौके से तीन तस्कर पकड़े गए। साथ ही उनके पास से देसी कट्टा हथियार के रूप में भी प्राप्त हुआ। गाड़ी को चेक करने पर गाड़ी में चौदह गोवंश बैलों को बुरी तरह बांधकर पटक रखा था, जिनको मानेसर की गौशाला में कुशलतापूर्वक उतारकर इलाज शुरू कर दिया गया। हरियाणा में कोरोना को लेकर नाइट कर्फ्यू रहता है, परंतु उसका उपयोग इस तरह के अपराधी अपनी सुविधा के लिए कर रहे हैं। अगर आपको अगर आपको हमारी न्यूज़ अच्छी लगी तो इसे सभी प्लेटफार्म पर लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।